किसने सोचा था कि लोकतंत्र का ऐसे गला घुटेगा? हर आवाज जो उसके खिलाफ उठेगी कुचल दी जाएगी।
India is Indira and Indira is India.
तो फाइनली दोस्तों Kangana Ranaut की मच अवेटेड फ़िल्म इमरजेंसी का ट्रेलर आज रिलीज कर दिया गया है। और दोस्तों इस फ़िल्म के ट्रेलर को देखने के बाद अगर इसका रिव्यू वन लाइन में किया जाए तो it's a powerful and hard hitting trailer. जी हां दोस्तों, आप सभी को बताते चलें कि Kangana Ranaut के ही डायरेक्शन में बनने वाली एक much awaited biographical political drama film होने वाली है इमरजेंसी, जिसके लीड में आपको Kangana Ranaut के साथ साथ श्रेयस तलपड़े, अनुपम खेर, मिलिंद सोमन और कई सारे बेहतरीन एक्टर्स नजर आने वाले हैं। एक पावरफुल और असेंबल स्टार कास्ट के साथ दोस्तों इस फ़िल्म को इंडियन बॉक्स ऑफ़िस पर इस साल रिलीज किया जा रहा है, जिसमें आपको Kangana Ranaut का अब तक का सबसे बेहतरीन काम देखने को मिलने वाला है। इंदिरा गांधी के कैरेक्टर में दोस्तों Kangana Ranaut की जिस तरह की बॉडी लैंग्वेज और जिस तरह की एक्टिंग यहां पर हमें इस फ़िल्म के ट्रेलर में देखने को मिल रही है वो आउटस्टैंडिंग है। और कंगना ने एक बार फिर साबित कर दिया है दोस्तों कि वो इंडियन सिनेमा की one of the best actress है। दोस्तों बताते चले आपको कि इस दो मिनट तिरपन सेकंड के ट्रेलर में हमें इमरजेंसी के समय की वो सभी पहलू देखने को मिल रहे हैं जो कि हमने सिर्फ सुने ही थे। यहां पर दोस्तों Kangana Ranaut अपने डायरेक्शन और अपनी एक्टिंग के साथ उन पहलुओं को रखने में कामयाब होती हुई नजर आ रही है। बताते चले दोस्तों आपको कि ट्रेलर आउटस्टैंडिंग है, जिसमें आपको कंगना की जबरदस्त एक्टिंग देखने को मिलने वाली है। बाकी के अदर जो हिस्टोरिकल कैरेक्टर्स है वो भी फ़िल्म में चमकते हुए नजर आने वाले हैं। दोस्तों बताते चले आपको कि फ़िल्म में आपको powerful dialogue, attractive background music और इमरजेंसी के समय के डार्केस्ट सीन्स देखने को मिलने वाले हैं जो कि आपके रोंगटे खड़े कर देंगे। फ़िल्म में दोस्तों आपको कंगना के अलावा अनुपम खेर सर, जेपी नारायण के कैरेक्टर में नजर आने वाले हैं। उनका डायलॉग यही होता है जब एक आदमी देश के लिए नहीं सत्ता के लिए लड़ता है, वो काफी पावरफुल है। तो वहीं दोस्तों फ़िल्म में आपको अटल बिहारी वाजपेयी के कैरेक्टर में श्रेयस तलपड़े नजर आने वाले हैं। श्रेयस तलपड़े दोस्तों अटल जी के कैरेक्टर को काफी अच्छे से निभाते हुए नजर आ रहे हैं। लेकिन दोस्तों यहां पर सरप्राइजिंगली एक बेहतरीन कैरेक्टर हमें देखने को मिला है, वो है सैम मानेकशॉ का, जिसे कि प्ले कर रहे हैं यहां पर मिलिंद सोमन। मिलिंद का एटीट्यूड और उनकी बॉडी लैंग्वेज बिल्कुल सैम मानेकशॉ की तरह ही हमें ट्रेलर में नजर आ रही है। बाकी दोस्तों ट्रेलर में आपको पावरफुल डायलॉग सुनने को मिलने वाले हैं। इमरजेंसी के समय में दोस्तों देश ने जो काला दिन देखा था उसे यहां पर काफी खूबसूरती से दिखाया जा रहा है। और यही वजह है दोस्तों कि emergency film Indian box office पर इस साल की एक मच अवेटेड फ़िल्म बन चुकी है, जिसका ये ट्रेलर आपके रोंगटे खड़े कर देगा। दोस्तों बता दें आपको कि ये फ़िल्म 6 सितंबर को इंडियन सिनेमाघरों में रिलीज होने वाली है और Kangana Ranaut के लिए दोस्तों ये फ़िल्म बॉक्स ऑफिस पर एक बड़ी वापसी करेगी, क्योंकि दोस्तों आज इस फ़िल्म के इस ट्रेलर को देखने के बाद इतना गारंटी के साथ कहा जा सकता है कि ये फ़िल्म ऑडियंस को सिनेमाघरों तक लाने में कामयाब होने वाली है। आपको दोस्तों ये ट्रेलर कैसा लगा हमें अपनी राय कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। और दोस्तों बॉक्स ऑफिस बॉलीवुड और साउथ से जुड़ी सभी बड़ी अपडेट्स के लिए आपके अपने चैनल Review Bazaar को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।